गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Ravi Kumar, lecturer computer science, GPC Dungarpur. आज के इस वीडियो में पढ़ेंगे डेटा माइनिंग में डेटा Cleaning के बारे में। डेटा Cleaning क्या होती है, इसकी ज़रूरत क्यों है, कैसे करते हैं, क्या-क्या टेक्निक्स है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि डेटा Cleaning की ज़रूरत क्या है। डेटा Cleaning से पहले हम पढ़ेंगे डेटा प्री प्रोसेसिंग, क्योंकि डेटा प्री प्रोसेसिंग जो टॉपिक है उसी के under data cleaning, integration, transformation और रिडक्शन, ये चारों स्टेप्स कवर होती है। तो डेटा को हम प्री प्रोसेस, प्री प्रोसेस मतलब डेटा माइनिंग करने से पहले उसकी प्री प्रोसेसिंग क्यों करते हैं, उसकी ज़रूरत क्या है। एक डेटा है उसके अंदर हम समझेंगे कि क्वालिटी है। कब होगी क्वालिटी? जब वो डेटा हमारी सारी जो रिक्वायरमेंट्स है, जो हमें ज़रूरत है, यूज करते हैं डेटा को, तब तो वो सारी क्वालिटीज़ को फुलफिल करता है, तब हम ये मानेंगे कि वो डेटा है उसमें क्वालिटी है। तो डेटा की क्वालिटी है उसके लिए कई सारे हमारे पास फैक्टर्स है कि एक्यूरेट होना चाहिए डेटा, कंप्लीटनेस होना चाहिए, कंसिस्टेंट होना चाहिए, टाइमलीनेस होनी चाहिए, बिलीवेबिलिटी होनी चाहिए और इंटरप्रिटेबिलिटी होनी चाहिए। तो ये सारे फैक्टर्स हैं वो डिफाइन करते हैं डेटा की क्वालिटी कैसी है। तो डेटा को अच्छी क्वालिटी का बनाने के लिए हमें डेटा की प्री प्रोसेसिंग करनी पड़ती है, क्योंकि रियल वर्ल्ड का जो डेटा है वो जनरली क्या होता है, इनकम्प्लीट होता है, इनकंसिस्टेंट होता है, या कुछ ना कुछ उसमें कमी रहती है, उसमें कई सारी एरर्स भी हो सकती है। तो डेटा प्री प्रोसेसिंग एक ऐसी टेक्निक है जिसमें हम ट्रांसफॉर्म करते हैं जो रो डेटा है, कच्चा डेटा है, उसको एक अंडरस्टैंडेबल फॉर्मेट के अंदर। प्री प्रोसेसिंग है उसके अंदर एक सीरीज है स्टेप्स की।
वो हम अपनाते हैं उसके अंदर। अब ये स्टेप्स कुछ इस तरह से है डेटा प्री प्रोसेसिंग में। सबसे पहले हम करते हैं डेटा क्लीनिंग, उसके बाद में डेटा को इंटीग्रेट करते हैं डिफरेंट सोर्सेज से, फिर डेटा को ट्रांसफॉर्म करते हैं एक फॉर्मेट से अंडरस्टैंडेबल फॉर्मेट में, और डेटा को रिड्यूस करते हैं, फिर साइज उसकी कम करते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे डेटा क्लीनिंग। इसमें क्या किया जाता है, डेटा को क्लीन किया जाता है। जैसे कि कोई मिसिंग वैल्यू है उसको फिल कर देते हैं, कोई नॉइजी डेटा है उसको स्मूथ कर देते हैं, या फिर कोई इनकंसिस्टेंटी है, इनकंसिस्टेंसी है उसको हम रिजोल्व कर देते हैं। ये पहली स्टेप होती है डेटा क्लीनिंग की। दूसरी डेटा इंटीग्रेशन। डेटा इंटीग्रेशन में क्या करते हैं हम, डिफरेंट जो रिप्रेजेंटेशंस होती है, डिफरेंट सोर्सेज होते हैं, वहाँ से डेटा को कलेक्ट करते हैं और उसको एक जगह इंटीग्रेट किया जाता है। डेटा ट्रांसफॉर्मेशन में डेटा को नॉर्मलाइज किया जाता है, एग्रीगेट किया जाता है और जनरलाइज किया जाता है। डेटा रिडक्शन है वो डेटा को रिड्यूस करती है। तो सबसे पहली जो स्टेप है डेटा क्लीनिंग, इसको हम विस्तार से देखते हैं। डेटा को क्लीन कैसे करते हैं। डेटा क्लीनिंग क्लीन करता है डेटा को by filling in missing values. कोई वैल्यू मिस है उसको फिल कर देते हैं, या फिर नॉइजी डेटा है उसको स्मूथ कर देते हैं, और जो आउटलियर्स डेटा है उनको आइडेंटिफाई करते हैं और रिमूव करते हैं। इनकंसिस्टेंसीज है उनको रिजोल्व करते हैं। अगर यूज़र को लगता है कि डेटा डर्टी है, उसको ट्रस्ट नहीं किया जा सकता, उससे जो रिजल्ट जनरेट हो गए उससे, तो जो डर्टी डेटा है वो एक कन्फ्यूज़न क्रिएट कर सकता है माइनिंग प्रोसीजर में, और जो रिजल्ट है वो अनरिलायबल आ सकता है। तो डेटा माइनिंग में जो पहला तरीका है वो जो मिसिंग वैल्यूज है उनको फिल करने का तरीका है।
इमेजिन कीजिए कि हमें एनालाइज करना है कंप्यूटर सेल्स को और कस्टमर डेटा को, लेकिन हम देखते हैं कि टेबल के अंदर जो हमारे पास डेटा है उसमें कई सारे टपल्स ऐसे हैं, उसमें कुछ वैल्यूज है वो मिसिंग है। जैसे कस्टमर की इनकम है वो मिसिंग है, तो हम अगर कस्टमर की इनकम मिसिंग है तो उससे हम ये प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, एनालाइज नहीं कर सकते कि कौन सी कैटेगरी के जो कस्टमर है वो कंप्यूटर परचेज करते हैं, उनकी इनकम क्या रही होगी। अगर हमें ये पता रहे पास्ट रिकॉर्ड को देखे, हिस्ट्री के रिकॉर्ड को, कि इतनी इतनी इनकम करने वाले कस्टमर्स हैं वो इस इस टाइप के कंप्यूटर्स खरीदते हैं, तो हम फ्यूचर में अपनी प्लानिंग है वो और अच्छी कर सकते हैं। तो ये जो मिसिंग है वैल्यू उसको रिजोल्व करने के हमारे पास तरीके हैं। पहला तरीका है कि हम वो जो टपल्स है जिनमें मिसिंग है वैल्यूज उनको इग्नोर कर दें। मान लीजिए हमारे पास सौ कस्टमर्स की डिटेल्स हैं, उनमें से पच्चीस कस्टमर्स ऐसे हैं जिनकी इनकम के बारे में हमारे पास कोई जानकारी नहीं है। तो एक तरीका तो हम ये कर सकते हैं कि उनको हटा देंगे और हम मानेंगे हमारे पास सेवेंटी फाइव कस्टमर्स हैं, उनकी डिटेल ही है, और उनके अकॉर्डिंग हम अपना एनालिसिस करेंगे और प्लानिंग करेंगे। दूसरा तरीका है कि जिनमें वैल्यूज मिसिंग है, डिटेल्स मिसिंग है, उनमें हम मैनुअली फिल कर दें, किसी सोर्स से पता लगाकर मैनुअली फिल कर दें कि उनकी इनकम कितनी है। लेकिन ये बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग टास्क है, क्योंकि डेटा माइनिंग में जो डेटा होता है वो बहुत बड़ा डेटा होता है, तो उसमें लाखों कस्टमर्स हो सकते हैं, तो ये बहुत टाइमिंग टाइम कंज्यूमिंग है। एक तरीका है कि हम कोई ग्लोबल कांस्टेंट है वो फिल कर दें इसके अंदर, बिल्कुल खाली नहीं छोड़ के कोई ग्लोबल कांस्टेंट है वो, जैसे कुछ डाल दिया कि अननोन है, अननोन नल कर दिया या इन्फानाइट कर दिया, इस टाइप का कुछ ग्लोबल कांस्टेंट हम डाल सकते हैं इसके अंदर। Use a measure of central tendency for the attribute the mean और मीडियन टू। सारे जो कस्टमर्स हैं उनके रिकॉर्ड है, उनका हम मीन या मीडियन है, उनका एवरेज है, वो भी फिल कर सकते हैं।
दूसरा तरीका है, उसके अंदर भी मीन और मीडियन ही हम सारे सैंपल्स के फिल कर सकते हैं, लेकिन वो belonging to the same class as given tuple, उसकी सेम क्लास है, उनका ही मीन या मीडियन लेंगे, सबका नहीं लेंगे। एक तरीका है कि जो मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू है वो उसके अंदर मिसिंग वैल्यू के अंदर हम फिल कर सकते हैं। तो मिसिंग वैल्यूज़ के बाद में दूसरा जो तरीका है डेटा Cleaning का, वो नॉइजी डेटा को स्मूथ करने का है। नॉइज क्या होती है? नॉइज एक रैंडम एरर होती है या वेरिएंस हो सकता है मेजर्ड वेरिएबल के अंदर। नॉइजी डेटा को स्मूथ करने के हमारे पास तरीका पहला है बिनिंग। बिनिंग मेथड स्मूथ करता है सोर्टेड डेटा को बाय कंसल्टिंग इट्स नेबरहुड। उसका जो पड़ोसी डेटा है उससे कंसल्ट करके उसको स्मूथ करता है। सोर्टेड वैल्यूज उनको डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है नंबर ऑफ बकेट्स में या बिन्स में। जैसे हमारे पास यहाँ कुछ डेटा है, प्राइस है हमारे पास रुपीज में और नाइन डेटा है हमारे पास, नाइन वैल्यूज है। इन ये सोर्टेड वैल्यूज हमारे पास सोर्ट की हुई है। हम इनको पार्टीशन करते हैं तीन तीन में, तीन बिन्स लेंगे और तीनों में तीन तीन वैल्यूज डाल लेंगे हम। तो eight twelve nineteen twenty six thirty thirty four forty five fifty six seventy. पहला जो तरीका है स्मूथिंग बाय बिन मीन्स, इनका मीन लेके मतलब एवरेज लेके, तो बिन वन है उसका एवरेज देखो कितना हो गया आठ बारह और उन्नीस, तो उसका एवरेज हो गया थर्टीन, तो तेरह तेरह तेरह। दूसरी बिन है उसमें छब्बीस तीस और चौंतीस है, तो उसका मीन हो गया, एवरेज हो गया, वो हो गया तीस, तो तीस तीस तीस। तीसरी बिन है उसमें पैंतालीस छप्पन और सत्तर है, तो ये हो गया सत्तावन सत्तावन सत्तावन। तो ये तो हो गया मीन लेके। दूसरा तरीका है बाउंड्री वैल्यू लेके स्मूथ करना। अब उसमें पहली जो बिन थी उसमें हम देखते हैं कि एट ट्वेल्व नाइनटीन तीन वैल्यूज है, तो नीचे वाली बाउंड्री तो एट हो गई, ऊपर वाली नाइनटीन हो गई। अब बीच वाला ट्वेल्व वैल्यू है उसको कहाँ रखें, तो जिस भी बाउंड्री के नज़दीक पड़ता है वहाँ रख देंगे। तो आठ और बारह का डिफरेंस चार ही है, उन्नीस से पड़ता है सात, तो आठ की ज़्यादा नज़दीक है इसलिए हम आठ रख देंगे इसमें। तो यहाँ देखिए आठ आठ उन्नीस हो गया। इसी तरह दूसरी है उसमें छब्बीस तीस चौंतीस है, और यहाँ पर तीस क्या है कि छब्बीस से भी चार की दूरी है और चौंतीस से भी चार की दूरी है, तो इसमें किसी एक के पास में रख देंगे, तो इसमें छब्बीस के पास रख दिया। ऐसे तीसरी है उसमें पैंतालीस छप्पन सत्तर है, तो छप्पन है वो पैंतालीस की ज़्यादा नज़दीक है, इसलिए पैंतालीस पैंतालीस, सत्तर। तीसरा है रिग्रेशन। दूसरा तरीका है नॉइजी डेटा को स्मूथ करने का रिग्रेशन। रिग्रेशन को हम डेटा रिडक्शन में विस्तार से पढ़ेंगे या इंट्रोडक्शन देखते हैं। डेटा स्मूथिंग है वो रिग्रेशन के थ्रू भी हम कर सकते हैं। ये एक टेक्निक है जो कंफर्म करती है डेटा वैल्यू के एक फ़ंक्शन के द्वारा। लीनियर रिग्रेशन है वो इन्वॉल्व करता है finding the best line to fit two attributes. एक ऐसी लाइन फाइंड की जाती है जो फिट हो उसके दोनों एट्रीब्यूट्स में या वेरिएबल्स में। इससे हम क्या करेंगे, एक एट्रीब्यूट है उसको यूज करके दूसरा जो वेरिएबल या एट्रीब्यूट है उसको हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं। इसको डेटा रिडक्शन में हम विस्तार से पढ़ेंगे। तीसरा तरीका है नोजी डेटा को स्मूथ करने का आउटलियर एनालिसिस। आउटलियर जो वेरिएबल्स या डेटा होते हैं उनको हम डिटेक्ट कर सकते हैं क्लस्टरिंग के द्वारा। क्लस्टरिंग का मतलब क्या होता है, ग्रुपिंग करना। तो ग्रुप क्या होता है, ग्रुप में जो सिमिलर टाइप की वैल्यूज होती है वो ग्रुप्स में आ जाती है, और जो ग्रुप से बाहर आ जाती है क्लस्टर वो होता है आउटलियर डेटा। तो जैसे कि दिए गए डायग्राम में हम देख सकते हैं यहाँ पर दो क्लस्टर बने हुए हैं और इनके जो बाहर जो डेटा रह गया है वो है आउटलियर डेटा। तो इनको हम रिमूव कर सकते हैं आउटलियर डेटा को। तो स्टूडेंट्स, ये था हमारा डेटा प्री प्रोसेसिंग में पहला स्टेप डेटा क्लीनिंग। आगे के वीडियोज़ में हम इंटीग्रेशन, ट्रांसफॉर्मेशन और रिडक्शन के बारे में पढ़ेंगे। Thank you.